Hello everyone, I am Ramesh Nishad and welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. And आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं INVITATION WRITING के बारे में कि INVITATION WRITING होता क्या है, इसके कौन कौन से टाइप्स होते हैं, इसके फॉर्मेट कैसे तैयार किए जाते हैं एंड कैसे रिप्लाई करते हैं। सो let's see. अक्सर आपने देखा होगा कि आपके घर में, आपके समाज में, आपके स्कूल में ढेर सारे इवेंट होते हैं, चाहे शादी हो, पार्टी हो या फिर इनॉग्रेशन हो, किसी भी तरह की इवेंट के लिए हम क्या करते हैं, लोगों को इनविटेशन भेजते हैं, इनवाइट करते हैं। यानी इनविटेशन होता क्या है, इनविटेशन एक तरह का क्या होता है, एक रिक्वेस्ट होती है, एक प्रार्थना होती है जिसके द्वारा हम या तो बोल करके यानी वर्बली या फिर रिटर्न फॉर्म में लोगों को इन्वाइट करते हैं। तो यही होता है इन्विटेशन। और इन्विटेशन के टाइप की यदि हम बात करें तो इन्विटेशन के दो टाइप्स होते हैं, टू टाइप्स होते हैं। कौन कौन से? एक होता है फॉर्मल इनविटेशन, एक एक होता है इनफॉर्मल इनविटेशन। अब हमें इनवाइट करना हो तो हम दो तरीके से इनवाइट करते हैं, फॉर्मल इनविटेशन के द्वारा या फिर इनफॉर्मल इनविटेशन के द्वारा। अब बात आती है कि जो फॉर्मल इनविटेशन होता है वो क्या होता है। तो फॉर्मल इनविटेशन वो होता है जिसमें हम ढेर सारे लोगों को इनवाइट करते हैं। जैसे शादी हो रही है तो शादी में हम क्या दो चार लोगों को इनवाइट करेंगे? नहीं, हमें हम जो है सौ लोगों को, दो सौ लोगों को, यानी बहुत से ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हम क्या करेंगे, इनवाइट करेंगे। तो ये होता है फॉर्मल इनविटेशन। इनफॉर्मल इनविटेशन क्या होता है? इनफॉर्मल इनविटेशन वो होता है जिसमें हम दो चार लोगों को, आठ दस लोगों को ऐसे इन्वाइट करते हैं। जैसे ये मान के चलिए कि जो बड़ा प्रोग्राम है, जैसे शादी का प्रोग्राम है, तो शादी के प्रोग्राम में हम ढेर सारे लोगों को इनवाइट करेंगे, जैसे अपने दोस्तों को, अपने घर वालों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने ऑफिस के लोगों को। तो ये होता है फॉर्मल इनविटेशन जिसमें हम ढेर सारे पैसे भी खर्च करते हैं और ढेर सारे लोग आते हैं। इनफॉर्मल इनविटेशन it means हम ऐसे ही मना लेते हैं, इनफॉर्मली हम किसी को बुला ले अपने दोस्त यारों को, जैसे एग्जाम में आप पास हो गए या फिर आपने कोई चीज़ पा ली है, उसके बाद आप क्या करोगे, दस लोगों को, बीस लोगों को ऐसे ही अपने फ्रेंड सर्कल में आप बुला लोगे और बुला करके आप जो भी चाय पानी या नाश्ता जो भी कराते हो, तो ये होता है इनफॉर्मल इनविटेशन। तो आपके एग्जाम में जो आते हैं खास करके वो फॉर्मल इनविटेशन से ही आते हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे फॉर्मल इनविटेशन के बारे में। तो फॉर्मल इनविटेशन जो होता है वो भी टू टाइप्स के होते हैं, यानी इसके भी टू टाइप्स होते हैं। कौन कौन से? Card format and letter format. Card format क्या होता है? जब हम एक ही कार्ड को छपवा करके, एक ही टाइप के कार्ड को छपवा करके ढेर सारे लोगों को सेंड करते हैं तो वो होता है कार्ड फॉर्मेट। फॉर एग्जांपल के लिए यदि आपकी शादी हो रही है या शादी है घर में, ठीक है, तो जब शादी हो रही है तो क्या आप अलग अलग लोगों के लिए, अलग अलग रिश्तेदारों के लिए अलग अलग कार्ड छपवाओगे? नहीं छपवाओगे ना। यानी आप एक ही टाइप के कार्ड छपवाओगे और उसी कार्ड को हर एक लोगों को, हर एक लोगों को, अपने रिश्तेदारों को, अपने दोस्त को, अपने जितने भी अड़ोस पड़ोस के लोग हैं उनको आप क्या करोगे, भेजोगे, तो वो होता है कार्ड फॉर्मेट। लेटर फॉर्मेट क्या होता है, यानी लेटर फॉर्मेट it means आपको हर एक लोगों के लिए अलग अलग लेटर तैयार करनी पड़ेगी, चाहे वो आपका दोस्त हो, यानी आप दोस्त को नहीं भेजोगे लेटर वगैरह, किसको भेजोगे लेटर फॉर्मेट में, तो यदि आपके कोई बॉस है, कोई अधिकारी है, ऑफिसर है, या जो ऑफिशियली या जो भी ऑफिस में वर्क करते हैं, यानी आपको जैसे कि आधिकारिक रूप से यदि किसी को भेजना होगा तब आप लेटर फॉर्मेट लिखोगे, यानी इस तरह से आप इनविटेशन भेजोगे, किसी नेता को भेजोगे या किसी अधिकारी को, तो ये होता है लेटर फॉर्मेट। तो यही याद रखनी है आपको कि जो कार्ड फॉर्मेट होता है वो एक जैसा होता है, यानी हर किसी को आप एक जैसे भेजोगे, और लेटर फॉर्मेट वो होता है जिसमें आप हर लोगों के लिए अलग अलग लेटर तैयार करोगे। अगर आप दस लोगों को भेज रहे हो तो दस लोगों का जो लेटर होगा ना वो सबका अलग अलग रहेगा, लेकिन जब कार्ड फॉर्मेट की बात आएगी आएगी तो कार्ड फॉर्मेट जो होगा वो एक ही रहेगा और सबको आप उसी को सेंड करोगे। अब हम देख लेते हैं कि जो कार्ड फॉर्मेट होता है वो कैसे और किस तरह से होता है। तो जो कार्ड फॉर्मेट होता है उसमें याद रखनी है कि नेम ऑफ the host, सबसे ऊपर में क्या करना है, name of the host, host का नाम क्या है या फिर ऑर्गेनाइजर का नाम क्या है, यानी दो लोग हैं, दो से ज़्यादा लोग हैं, हो सकते हैं ना। जैसे शादी की बात हो रही है तो शादी में जो शादी करने वाले हैं, जो ऑर्गेनाइजर है वो कौन है, हमारे पेरेंट्स, यानी जो लड़का है लड़की है उनके पेरेंट्स, तो उनके नाम सबसे ऊपर में होगा, यानी उनके द्वारा ही इस प्रोग्राम को या शादी है, वेडिंग है या बर्थडे है उसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, तो उनका नाम सबसे ऊपर में होगा। उसके बाद फिर लिखेंगे फॉर्मल फ्रेज ऑफ इनविटेशन। अब इनवाइट जब हम कर रहे हैं तो कुछ कुछ वर्ड्स हम यूज़ करेंगे जो फॉर्मल हो, ताकि सामने वाला पढ़े तो उन्हें भी अच्छा लगे। तो ऐसे ही आपको फॉर्मल वर्ड्स यूज़ करने हैं। जैसे कि यहाँ पे एग्जांपल है request the pleasure your benign presence या फिर company seek your auspicious presence. इस तरह से आपको कुछ कुछ फॉर्मल फ्रेजेस का यूज़ करना है और ये डिपेंड करता है कि हम किस फंक्शन के लिए, किस प्रोग्राम के लिए, किस इवेंट के लिए लोगों को इनविटेशन भेज रहे हैं। उसके बाद आप क्या लिखेंगे, Purpose of invitation, purpose of invitation, यानी इनविटेशन का पर्पस क्या है, या फिर ओकेजन, या फिर रीजन ऑफ the invitation, यानी हम जो इनवाइट करना चाह रहे हैं लोगों को तो हमारा पर्पस क्या है, रीजन क्या है, शादी की वजह से या पार्टी की वजह से, बर्थडे पार्टी की वजह से, या किसी एनुअल फंक्शन को लेकर के, तो वो जो पर्पस है, जो रीज़न है, वो हमें वहाँ पे मेंशन करनी है ताकि सामने वालों को पता चले ना कि शादी हो रही है कि पार्टी हो रही है कि या कुछ भी हो रही है, ठीक है। तो ये चीज़ें होनी चाहिए। उसके बाद name of honoree, name of honoree means अब किसके विषय में है, किसके विषय में ये बातचीत हो रही है। जैसे बर्थडे है तो किसका बर्थडे है, ठीक है, किसका बर्थडे है, शादी हो रही है, किसकी शादी हो रही है, तो उनका नाम यहाँ पे होना चाहिए, नेम ऑफ ऑनरी। उसके बाद date, time and venue of the event. Event कहाँ पे हो रही है, कब हो रही है, कौन से डेट पे हो रही है, किस समय पे हो रही है या फिर किस जगह पे हो रही है, ये सारी चीज़ें मेंशन होनी चाहिए। पता चलता है कि शादी यहाँ हो रही है और जो जो भी रिश्तेदार है, रिलेटिव्स है, वो वहाँ चले गए। पता चलता है कि शादी जो है वो दस बजे है और लोग बारह बजे पहुँच रहे हैं या फिर उससे पहले पहुँच गए खाने के चक्कर में, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो date, time and venue of event, ये सारी चीज़ें एकदम वहाँ पे मेंशन होनी चाहिए। और उसके बाद लास्ट में आर एस वी पी, ये फ्रेंच वर्ड का कॉन्ट्रैक्ट जो है ये कॉन्ट्रैक्टेड फॉर्म है और जिसका मतलब होता है प्लीज़ रिस्पॉन्ड या प्लीज़ रिप्लाई, ठीक है। तो ये होता है, ऐसा आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो देख लेते हैं। और यहाँ पे एक कार्ड है और इस कार्ड में देखिए वो सारी चीज़ें हैं जो हमने अभी यहाँ पे देखी हुई है। नेम ऑफ the host या ऑर्गेनाइजर यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे जैसे यहाँ पे श्री राधेश्याम एंड श्रीमती रूपा देवी, इस तरह से नाम लिखा हुआ है होस्ट का। उसके बाद फिर फॉर्मल फ्रेज का यहाँ पे यूज़ किया गया है। देखिए यहाँ पे ये फॉर्मल फ्रेज है, इसका यूज़ किया गया है। उसके बाद फिर यहाँ पे लिखा हुआ है purpose of invitation. Purpose of invitation देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है वेडिंग ऑफ their daughter, यानी शादी की बात हो रही है, तो यहाँ पे पर्पस या रीज़न यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद हम देखें name of honoree, name of honoree देखिए यहाँ पे किसकी शादी हो रही है उसका नाम यहाँ पे लिखा हुआ है। उसके बाद नेम ऑफ ऑनरी के बाद date, time and venue, date time and venue यहाँ पे लिखा हुआ है। देखिए यहाँ पे डेट है, यहाँ पे टाइम दिया हुआ है एंड यहाँ पे वेन्यू यानी कौन सी जगह पे होने वाली है। उसके बाद आर एस वी पी यानी प्लीज रिप्लाई, प्लीज रिस्पॉन्ड, ये यहाँ पे लिखा हुआ है। तो ऐसे ही आपको क्या करने हैं, इनविटेशन कार्ड जो है तैयार करने हैं, ऐसे ही आपको फॉर्मेट तैयार करने हैं। तो ये तो रही बात इनविटेशन कार्ड की। अब हम देख लेते हैं कि इनमें इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है, इंपॉर्टेंट थिंग्स क्या है। These are written in the third person. ये जो चीज़ें लिखी जाती है वो थर्ड पर्सन में ही लिखी जाती है। क्यों? क्योंकि हम इनवाइट कर रहे हैं, किसी को इनविटेशन भेज रहे हैं तो वो थर्ड पर्सन है, ठीक है, तो थर्ड पर्सन में ही लिखा जाना चाहिए। और कौन से टेंस में लिखा जाना चाहिए? Simple present tense is to be used, और सिंपल प्रेजेंट टेंस में ही लिखना है, वो ज़्यादा अच्छा होता है। और ज़्यादातर हो सके तो आप जो है पैसिव वॉइस का भी यूज़ करें तो और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता है। उसके बाद the date of writing is not to be given. अब हमने कार्ड कब छपवाया है या हमने कब लिखा है वो डेट नहीं लिखना है, कब है जो मेन पॉइंट है, उसको लिखना है। पता चलता है कि आप आज छपवाए हो, लोग आज ही पहुंच गए, तो ऐसा नहीं। रिटर्न डेट नहीं लिखना है, कौन से डेट पे लिखे हैं उस डेट को नहीं लिखना है, कौन से डेट पे प्रोग्राम है इसे लिखना है। There is no signature of the host, और होस्ट का सिग्नेचर विग्नेचर नहीं करना है। पता चलता है कि होस्ट वहाँ पे सिग्नेचर करके रखा हुआ है, तो ऐसा कार्ड में सिग्नेचर वगैरह नहीं होता है। Put the invitation into a box, और इनविटेशन जो होता है वो एक बॉक्स के अंतर अंतर्गत होता है। जैसा कि यहाँ पे देखिए एक एक बॉक्स बना है डिज़ाइन में, तो ऐसे ही बॉक्स के अंदर ही होना चाहिए। उसके बाद do not exceed fifty words, और ज़्यादा वर्ड्स का यूज़ नहीं करना है, लगभग फिफ्टी वर्ड्स के आसपास ही आप जो है यूज़ करिए, क्योंकि ज़्यादा टाइम नहीं रहता लोगों के पास कि वो एक एक चीज़ों को पढ़ता रहे। उसे जो मेन मेन चीज़ें हैं, किसकी शादी हो रही है, क्या प्रोग्राम है, कौन कौन है, कौन सी जगह है, कौन से टाइम पे जाना है, कौन सा डेट है, यही मेन मेन चीज़ें हैं। इन्हीं चीज़ों को लोग देखते हैं और फालतू की जो चीज़ें हैं उसे वो नहीं देखते। तो इस तरह से आप जो है लिमिटेड वर्ड्स में लिखेंगे। अब हम देख लेते हैं कि जो लेटर, जो इनविटेशन है वो कैसा होता है, उसका जो फॉर्मेट होता है वो कैसे होता है। तो उसका जो फॉर्मेट होता है बहुत ही सिंपल होता है। सबसे ऊपर में सेंडर सेंडर्स का एड्रेस लिखा होना चाहिए, यानी जो सेंड कर रहा है, जिसके यहाँ प्रोग्राम है, जिसके यहाँ शादी है, इवेंट है, बर्थडे प्रोग्राम है, जो भी है, उसका एड्रेस सबसे ऊपर में रहेगा। उसके बाद फिर क्या लिखेंगे, डेट लिखेंगे, कौन से डेट पे है। उसके बाद रिसीवर से एड्रेस, अब हम किनको सेंड कर रहे हैं, कोई भी चीज़ें हम जो आमंत्रण है भेज रहे हैं तो किसको भेज रहे हैं, रिसीव कौन करेगा, कौन से कोई अधिकारी है या कोई बॉस है, जो भी है, उनका एड्रेस यहाँ पे होगा, उनका नाम भी रहेगा, ठीक है। उसके बाद हम सब्जेक्ट भेजेंगे कि हम उसे उन्हें किस उद्देश्य से किस उद्देश्य से हम उन्हें आमंत्रित कर रहे हैं, उन्हें किस रूप में हम वहाँ पे देखना चाहते हैं, गेस्ट के रूप में, चीफ गेस्ट के रूप में, या जो भी है, यहाँ पे हम जो है सब्जेक्ट लिखेंगे। उसके बाद फिर रिस्पेक्टेड सर, डियर सर, इस तरह से हम रिस्पेक्ट देंगे ना, क्योंकि हम भाई उनको आमंत्रित कर रहे हैं लेटर के माध्यम से, तो हम उनको एक रिस्पेक्ट देंगे। तो रिस्पेक्टेड सर या डियर सर या डियर जो भी है, ऐसे वर्ड से हम उनको संबोधित करेंगे। उसके बाद बाकी की जो बातें हैं उसे हम आगे लिखेंगे कि ऐसा ऐसा प्रोग्राम है जिसमें आप जब आएंगे तो हमारे लिए बहुत ही सौभाग्य की बात रहेगी। तो ऐसा आप क्या करेंगे, english में इन्हीं चीज़ों को आपको लिखना है। तो देख लेते हैं कि इसके जो क्वेश्चन हैं वो कैसे और किस तरह से आते हैं। इसके जो क्वेश्चन है वो कुछ इस तरह से आते हैं, इस फॉर्मेट में आते हैं, और ऐसे ही आपको क्वेश्चन मिलेंगे एग्जाम में और आपको जो है आंसर इस फॉर्मेट में लिखने हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो कुछ इस तरह से होगा, जैसा कि देखिए हमने देखा हुआ है कि यहाँ पे देखिए, यहाँ पे सेंडर का एड्रेस है, उसके बाद क्या है, यहाँ पे डेट लिखा हुआ है, उसके बाद क्या है, जो रिसीवर है उनका नाम एंड एड्रेस यहाँ पे दिया हुआ है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग।
एंड उसके बाद यहाँ पे देखिए हमने लिखा है सब्जेक्ट, सब्जेक्ट लिखा हुआ है, सब्जेक्ट में लिखा हुआ है इनविटेशन एज चीफ गेस्ट। तो जिस उद्देश्य से हम उनको बुला रहे हैं, किस रूप में वहाँ पे देखना चाहते हैं, चीफ गेस्ट के रूप में देखना चाहते हैं या जो भी है, तो वहाँ पे हम लिखेंगे इनविटेशन एज चीफ गेस्ट। तो ऐसे ही आपको लिखना होगा। फिर यहाँ पे हम दे रहे हैं रिस्पेक्ट, तो डियर सर, रिस्पेक्टेड सर या जो भी है यहाँ पे हम लिखेंगे। उसके बाद जो भी चीज़ें हैं, किस उद्देश्य से आप वहाँ पे बुला रहे हैं, क्या प्रोग्राम है, कैसा फंक्शन है, लगभग पचास वर्ड्स के आसपास आपको क्या करने हैं, कंप्लीट कर देने हैं। और ये जो चीज़ें हैं ये एक बॉक्स में होनी चाहिए। तो ऐसे ही हमको क्या करने हैं, लेटर तैयार करने हैं, इनविटेशन लेटर, ठीक है। तो ऐसे ही आप तैयार करेंगे। अब क्या क्या चीज़ें हैं जो याद करने योग्य है, वो ये है कि अब सेंड कैसे करेंगे, रिप्लाई कैसे करेंगे। अब हमें इनविटेशन तो मिल गया, कोई किसी ने हमें इनवाइट किया है, तो यदि हम जाना चाहते हैं तो हम कैसे रिप्लाई करेंगे, किन किन चीज़ों का ध्यान रखेंगे, या फिर किसी कारणवश यदि हम नहीं जा रहे हैं, हम मना कर रहे हैं, यदि हम मना भी कर रहे हैं तो उसका रीज़न होना चाहिए, क्या कारण है जिसकी वजह से हम मना कर रहे हैं, तो वो हमें बताना होगा। तो रिप्लाई करने के लिए इन चीज़ों को ध्यान रखिए। फॉर्मल वर्ड्स का यूज़ करना है, जैसे काइंड इनविटेशन या ग्रेट प्लेजर, ठीक है, या रिग्रेट कर रहे हैं, ठीक है, etcetera. Use third person, third person का यूज़ करना है, जैसे दे है, instead of first person. First person का यूज़ नहीं करना है, जैसे आई है, वी है, क्योंकि हम जब किसी को आमंत्रित कर रहे हैं, किसी को लेटर भेज रहे हैं, तो हम जो है किसी थर्ड पर्सन को ही तो भेज रहे हैं ना, अपने आप को थोड़ी भेजोगे। तो आई वी इस तरह के वर्ड्स का यूज़ नहीं करना है। यहाँ पे हम यूज़ करेंगे थर्ड पर्सन, जैसे they, they means we. Address of the writer and the date to be written, और जो राइटर है, राइटर का एड्रेस लिखा होना चाहिए, डेट लिखा होना चाहिए, टाइम वगैरह जो भी चीज़ें हैं, कब इवेंट है, कैसा है, ये सारी चीज़ें लिखी होनी चाहिए ताकि सामने वालों को समझ आए। तो इस तरह से आज हमने जो INVITATION WRITING है, INVITATION WRITING के कौन कौन से टाइप्स होते हैं, INVITATION WRITING क्या होता है और इसके कौन कौन से टाइप्स होते हैं, इसके फॉर्मेट कैसे तैयार किए जाते हैं एंड रिप्लाई करने के लिए किन किन चीज़ों पे ध्यान देना चाहिए, इसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है। I hope कि आप INVITATION WRITING को अच्छे से समझ लिए हैं। हमारी टीम लगातार आपको ढेर सारे वीडियोस लगातार देते जा रहे हैं अलग अलग सब्जेक्ट्स के, ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आओ। ठीक है, मैं मिलूंगा एक इंटरेस्टिंग लेसन के साथ नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।